मेरे से पहले? दीपक सर, दीपक तो चाय नहीं पीता भाई, जवान लड़का है, पी ली, बूढ़ा हो गया तो फिर। हाल चाल ठीक है आप सबके? आज आपको याद है हमने कौन सा टॉपिक शुरू करना है? यूट्यूब और फेसबुक वाले बच्चे लाइव कर दिए क्या? कर दिए? यूट्यूब और फेसबुक वाले बच्चों, आज इस क्लास के लिए मुझे आपके सामने लाइव किया गया है और आज हम शुरू करने वाले हैं टेंस का टॉपिक। SSC ऑफलाइन बैच से लाइव हूं, जो अभी हमने एक हफ्ता आठ दिन पहले शुरू किया होगा, एग्जैक्ट डेट मुझे याद नहीं है। पहला टॉपिक हमने इस, इन्हें कराया था वर्ब, दूसरा कौन सा किया था बच्चों, और तीसरा टॉपिक आज हम शुरू कर रहे हैं टेंस। तो मेरा ध्यान पढ़ाने में ज्यादा होगा, सभी को एक साथ गुड मॉर्निंग बोल रही हूं। कोई डाउट समस्या आ जाए तो ऋषि सॉरी अनिकेत आप कमेंट सेक्शन की तरफ नजर रखेंगे। किसी बच्चे का कोई डाउट आएगा तो अनिकेत मुझे बताएगा, मैं रुक के एक्सप्लेन कर दूंगी, अदरवाइज मेरा पूरा ध्यान रहेगा क्योंकि टॉपिक इंपॉर्टेंट है, तो बहुत ज्यादा कमेंट्स की तरफ मैं ना देखते हुए पढ़ाने में पूरा ध्यान रखूंगी। आप डाउट्स डाल सकते हो, यहाँ टेक्निकल टीम के महोदय उपस्थित हैं, वो आपका डाउट मुझ तक पहुंचा देंगे और मैं एक्सप्लेन कर दूंगी। मेरे सामने वाले बच्चे सीधा ही पूछ सकते हैं, उनके सामने ही खड़ी हूं, टेक्निकल महोदय के थ्रू उन्हें आने की कोई जरूरत नहीं है। तो टॉपिक शुरू करते हैं, कौन सा? बोलो जोर से, जोर से। यूट्यूब में कहां कहां से बच्चे सुन रहे हैं उन तक आवाज जानी चाहिए कि रोहतक में कोई बैठ के पढ़ रहा है भाई। क्या आई बच्चों, यूट्यूब वालों आवाज आई कि नहीं आई बताना। फेसबुक नहीं दिख रहा मुझे, नहीं जोड़ा गया? फेसबुक पे लाइव है, बताना भाई, पाकिस्तान तक आवाज आई कि नहीं? है क्या कर रहे हो तुम? ये मेरा जो पंद्रह फरवरी वाला बैच हमने अभी अनाउंस किया था, उसको उसकी परचेज लिस्ट आती है ना हमारे पास, तो काफी सारे बच्चों ने उसको ऑनलाइन परचेज किया है। काफी सारों में संख्या नहीं बताऊंगी, तुम मेरी सैलरी का अंदाजा लगा लोगे, तो संख्या नहीं बता रही हूँ, आइडिया जरूर दे सकती हूँ। जितने ऑफलाइन में टोटल है ना मेरे पास, उतने वहां एक बैच में उससे ऊपर हो चुके हैं। अब तुम VATICAN रोहतक को जानते हो, Vatican रोहतक को जानते हो ना, तो तुम सब मिला के वो अकेला एक ऑनलाइन में उतना बच्चा आ गया है। उसमें बहुत सारे बच्चे पाकिस्तान से एडमिशन लिए हैं, बहुत सारे बच्चे नेपाल से, बांग्लादेश से, राजस्थान, बिहार, झारखंड, यूपी, मेरठ, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, यहां यहां से जो बच्चे हैं उन्होंने मुझे ज्वाइन किया है english सीखने के लिए। कल मेरे सामने लिस्ट आई थी, Google Form भरता है ना बच्चा, तो उसमें एड्रेस वेड्रेस से हमें पता लगता है कि कहाँ के बच्चे ने उस कोर्स को परचेस किया है। तो इन सारी जगहों के बच्चों ने कोर्स को परचेस किया है। तो इसलिए मैंने कहा था कि देखते हैं पाकिस्तान तक आवाज जाएगी या नहीं जाएगी। ऐसे ही नहीं बोला है मैंने, आज मिलने वाली हूं मैं पाकिस्तान के बच्चों से बारह बजे लाइव, इसलिए नेताजी बन के आई हूं।
<laughs> चलिए, पार्टी ले लो भाई, कभी ले लो, कोई बात ही नहीं है। बच्चों का पूरा इज्जत प्यार है मेरे साथ, ऐसी बात नहीं है। ऑफलाइन में भी भरपूर है और ऑनलाइन में भी भरपूर है। मेरे पे तो है ही, बाकी टीचर्स पे चाहती हूँ होने लग जाए, उससे मेरे थोड़ा और मुनाफा बढ़ेगा। चलो आ जाओ, मजाक की बातें छोड़ते हैं। क्या टॉपिक है? टेंस। जोर से बोल दो, फिर आने दो एक बार और। नीचे वाले SSC को भी पता लगे कोई पढ़ रहा है क्या। चलो, सबसे पहली बात टेंस की। english में अगर आप, बस अब बातें नहीं, सरकारी नौकरी वाला टेंस सीखना चाहते हो तो वो बचपन वाला ताता थैया छोड़ के फोकस करना पड़ेगा किस पे? वर्ब पे। बचपन वाला ताता थैया से मेरा क्या मतलब है? ता है, ती है, ते है, सिंपल प्रेजेंट। रहा, रही रही, प्रेजेंट। था, थे, थी, गागे, गी। तो हम ये ता, था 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 करेंगे तो डांस तो अच्छा हो जाएगा, पर टेंस अच्छे नहीं होंगे। मैं बहुत बार ये लाइन बोलती हूँ, मुझसे आप में से कोई दूसरी बार टेंस पढ़ रहा होगा तो भी मैंने उस टाइम पे भी लाइन यही बोली होगी कि ताता थैया करने से टेंस अब नहीं आएंगे। एक बात सुनो बेटा मेरी, आप ये मत सोचो मैं उस तरीके का मजाक उड़ा रही हूँ या वो तो एक गलत तरीका है, नहीं। हमारी सरकारी नौकरी के पेपर में जो टेंस आता है ना, वो आएगा एरर में, वो आएगा फिलर्स में, वो आएगा इंप्रूवमेंट्स में, और जो ताते ती वाला तरीका है ना, वो काम आता है ट्रांसलेशन में। और हमारे पेपर में ट्रांसलेशन तो आनी ही नहीं है। ऐसा थोड़ी ना आएगा मैं जा रहा था english लिखो, ये तो आने नहीं वाला, वो तो सीधा english लिखेगा। हमें उसमें क्या ढूंढना है? एरर ढूंढना है। तो जिस वजह से हमें उस ताते ती वाले तरीके को छोड़ते हुए ऐसा तरीका सीखना होता है जिससे हमें बिना हिंदी बनाए एरर करने आ जाए किस टॉपिक के? टेंस के। और ऐसा कब होगा? जब हमें हर टेंस की किस चीज का ज्ञान होगा? वर्ब का। हमें हर टेंस की किस चीज का ज्ञान होगा? वर्ब का। हर टेंस की अपनी एक फिक्स वर्ब है। हालांकि टेंस का तो मतलब ही ये होता है ऐसी वर्ब जो टाइम दिखाए। टेंस की परिभाषा कोई तुमसे पूछे टेंस क्या है, तो तुम्हें कहना है भाई टेंस वो वर्ब है जो क्या दिखाने का काम करे? टाइम दिखाने का, और कुछ भी नहीं है टेंस। टेंस वर्ब की वो टाइप है जो क्या दिखाती है? समय दिखाती है। जैसे कि मैं बोलूं एम लग गया भाई, इज लग गया, बच्चा कह देगा आज का काम चल रहा है, प्रेजेंट का चल रहा है। हमें वो कह रहा है विल लगा दिया भाई सेंटेंस में, तो विल देख के हमारा बच्चा क्या बोलेगा? फ्यूचर का काम चल रहा है। वर देख के हमारे बच्चे क्या बोलेंगे? पास्ट का काम चल रहा है। तो हमने ना सब्जेक्ट बताया, ना ऑब्जेक्ट बताया, ना कोई एक्शन बताया, सिर्फ इज ने बता दिया टेंस कौन सा है, प्रेजेंट। वॉज ने बता दिया टेंस कौन सा है, पास्ट। विल ने बता दिया टेंस कौन सा है, फ्यूचर। और ये क्या है english में?
हमने ये तरीका अपनाना है। हमारा english का एक भी सेंटेंस ऐसा बन ही नहीं सकता जिसमें वर्ब ना आती हो। अब वर्ब नहीं आएगी तो वाक्य तो बनेगा नहीं, यानी वर्ब पक्का आएगी और वर्ब पक्का आएगी तो टेंस पक्का पहचाना जा सकता है बिना हिंदी बनाए। क्या मेरी पहली बात समझ में आ गई? अपना पाओगे ये तरीका? हिंदी बनाने की आदत छोड़ दोगे? झूठे लोगों, ताते छोड़ दोगे? नकली आदमी। <laughs> हाँ बोलोगे तो झूठे हो, ना बोलोगे तो नकली हो। क्यों? हाँ बोलोगे ना तो भी आपकी अंतर मन से हिंदी बनती ही बनती है। सामने मैं लिखूंगी ना गो, मन में आएगा ही आएगा जाना। सामने मैं लिखूंगी ना स्पीक, मन में आएगा ही आएगा बोलना। पता है ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हमारे जो हिंदुस्तानी बच्चे हैं ना भाई, हरियाणा के नहीं कह रही, हिंदुस्तानी जो बच्चे हैं ना, उनके साथ एक पंगा है। उनको जो ये बोला जाए ना ये काम नहीं करना, वो तो पक्का करना है। तीन साल के बच्चे पे ट्राई कर लो तुम, तुमने कहना है वो बकेट रखी है, बाल्टी रखी है उल्टे, उसको सीधा नहीं करना है, नीचे कुछ खतरनाक चीज है। आपकी नजर हटी दुर्घटना घटी, बाल्टी तो कहीं की कहीं मिलेगी और वो नीचे जो भी तुमने रोक रखा होगा वो कहीं का कहीं मिलेगा। और तुम तो फिर भाई अठारह उन्नीस बीस साल के बच्चे हो, और ज्यादा पावरफुल, बाल्टी क्या पूरा का पूरा टंकी हटा दोगे देखने के लिए। सच्ची कह रही हूं मैं, जिस काम के लिए हमें मना किया जाता है ना, वो काम हम पक्का करते हैं। अगर हमारे पेरेंट्स कहने लग जाएं भाई पढ़ाई मत कर, हाँ, अच्छा ऐसे कैसे करूँगा, मेरा करियर है खराब हो जाएगा, आपको तो मेरी कोई चिंता ही नहीं है। अब हमारे माँ बाप कहते हैं पढ़ाई कर, हाँ, यूं ही पकाते रहते हैं, मैं नहीं करना। हमारा सोच ही ऐसे चलती है, जिस काम को ना करेंगे वो करने का मोटिवेशन आएगा, जिस काम को हाँ करेंगे लगेगा क्या यार पीछे पड़े रहते हैं। ये फीलिंग है हमारे अंदर, हमारी अपब्रिंगिंग में है, हमारे वातावरण में है, या पता नहीं कैसे है, पर मैंने बहुत बच्चों के साथ देखा है जिस काम के लिए मना किया जाए वो तो पक्का पक्का करना है। जैसे मैं आप सबको कह रही हूं, अभी फिलहाल अगले दस सेकंड तक आपने अपनी मम्मी के बारे में नहीं सोचना। अगले दस सेकंड तक अपनी माता श्री की फोटो दिमाग में नहीं आने देनी है, मत सोचो, हटाओ, नहीं सोचना, मां के बारे में नहीं सोचना, नहीं सोचना मां के बारे में। मैं जितनी बार मां बोल रही हूं ना उतनी बार फोटो आ रही है। नहीं सोचना, नहीं सोचना जाए बाहर में। जितनी बार मैं कह रही हूं ना मां के बारे में नहीं सोचना, दिमाग में एक ही बात आ रही है, मां photo, mummy photo, mummy photo. ना की कोई फोटो नहीं बनती ना।
मम्मी की तो फोटो है, ना की कोई फोटो नहीं है, दिमाग में इमेज ही नहीं है ना की, तो इस वजह से माँ की इमेज दिखती है और ना की इमेज नहीं दिखती है, और ना की इमेज नहीं दिखती है तो वो काम हम पक्का करते हैं। ये फंडा है, एक्चुअल में ये लॉजिक है। अपने दोस्त को कहना आज शाम तक मेरे को फोन मत करियो, और दिन छोड़ देगा, उस दिन पक्का अच्छा ऐसे कैसे, ऐसा क्या तू डीसी लगा पक्का करके देखूंगा, सच्ची करके देख लेना तुम। तो हमारे जो बच्चे हैं ना उनके साथ ये बहुत बड़ी समस्या है कि ये काम नहीं करना तो वो काम तो पक्का करेंगे। माँ बाप कहते हैं फोन नहीं चलाना, पूछ के देखो अपने आप से। माँ बाप कह रहे हैं Instagram फेसबुक ये सब पे नहीं रहना बेटा एक्टिव, कुछ नहीं रखा है, पूछ के देखो अपने आप से। माँ बाप कह रहे हैं लड़कियों के चक्करों में नहीं पड़ना, पूछ के देखो अपने आप से, लड़कों के चक्कर में नहीं पड़ना, समझे? डिपार्टमेंट दोनों तरफ बराबर है भाई, मैं जवान बच्चों के टीचर, मेरा रोज का काम है ये देखना, दोनों तरफ एक समान बात है, कोई फर्क नहीं है आजकल। ओके, तो हमें जो काम मना किया जाता है ना वो हम पक्का करते हैं। इसलिए मैंने कहा था झूठों, मैं कह रही हूँ ना हिंदी नहीं बनानी तो तो आएगी आएगी, पर फिर भी मैं कह रही हूँ मत बनाना, मेरी मजबूरी है, क्योंकि हिंदी बनाने लग गए ना तो टेंस आएगा नहीं बेटा, खराब हो जाएगा। सबसे पहले तुम्हें सही तरीका पता होना चाहिए कोई भी काम करने का। तो इसको करने का सही तरीका है, किसकी मदद से करेंगे भाई? वर्ब की मदद से। जोर से बोलना, किसकी मदद से? अब हर वर्ब जो टाइम दिखाती है वो तीन तरह का टाइम दिखाती है। कितनी तरह का? तीन। पहला क्या लिखा बोर्ड पे? प्रेजेंट। दूसरा बेटा पास्ट, और तीसरा आज तुम मेरे सामने बैठे हो, तैयारी कर रहे हो, प्रेजेंट। बीस दिन पहले तक तुम्हारी मुझसे मुलाकात भी नहीं थी, ना तुम इस संस्था पे थे, क्योंकि बैच को बीस दिन नहीं हुए हैं। तो ये कौन सा था भाई? पास्ट। आगे आने वाले समय में तुम्हारी नौकरी लग जाएगी, तैयारी कर रहे हो तो लग जाएगी ना नौकरी। अभी थोड़ी देर पहले ही एक लेडी से मिली थी मैं, लेडी, दो बच्चे हैं उनके फिलहाल। 2018 में आती थी मेरे पास वो, आज बताने आई है कि 22 में मेरी हरियाणा सरकार में ज्वाइनिंग हो गई, हेल्थ डिपार्टमेंट में कोई पोस्ट उनको मिली थी। आज बताने आई है, तीन बच्चों का एडमिशन कराना था, इसलिए मैं तुम्हें बहुत बार बताती हूँ कि मेरे साथ ये होता है, बच्चा जब नौकरी लगेगा तब नहीं बताएगा, खाम खा मिठाई ले जानी पड़ेगी, छोड़ो। फिर जब दोबारा मेरी इच्छा जागृत होगी ना घरकुंड में मैं किसी की तैयारी करने की, फिर मैं याद आऊंगी कि भाई सही मदद तो वही करेगी, फिर आएगा बच्चा मेरे पास, फिर बोलेगा मैं भी लग गया था, अब आपने इन्हें भी लगवाना है। पिछले हफ्ते बताया तो था, एक ऐसा ही आया था, हरियाणा में चार साल से ज्वाइन कर रखा है, बताने आया है अब कि मैं ना चार साल पहले लग गया था, आज मेरे को अपनी बहन को english सिखानी है, इसलिए मैं उसको आपके पास लाया हूँ। तो ऐसे ही एक मेरे को ऐसे बच्चे टकराते ही रहते हैं, लगते हैं पहले पहले, बताने आते हैं तब जब उन्हें दोबारा से कोई मदद चाहिए होती है, कोई बैच चाहिए होता है, कोई ज़रूरत होती है। पर ये लड़की जेन्युइन थी, इसने मुझे ये बोला मैं बहुत गरीब थी, आपने मुझे सिर्फ पैसों मतलब किताबों के पैसों में पढ़ा दिया था, मैं ये बताने आई हूँ स्पेशली, और मेरे को बिल्कुल याद नहीं, मेरे को याद ही नहीं है। अच्छा सच्ची में ऐसा किया था मैंने, मैं तो बड़ी अच्छी हूँ।
<laughs> मैं उससे ये मजाक कर रही हूँ, और मेरी क्लासेस लेट भी इसीलिए होती हूँ, बच्चे रास्ते में मिलते हैं, मैं उन्हें रोक नहीं पाती। तो आज भी मैं डेमो में लेट हो गई कम से कम तेरह मिनट, क्योंकि वो मुझे बिल्डिंग छह के नीचे खड़ी मिली और बोली दो मिनट तो मिलना पड़ेगा, जींद से आई हूँ स्पेशल। हाँ ठीक है भाई, इतना बोलने के बाद तो अब रुकना ही पड़ेगा। तो ये ऐसे बच्चे होते हैं, पर मुझे फिर भी खुशी होती है, कम से कम बच्चा सिलेक्ट तो हो गया, जिस काम के लिए आया था नौकरी तो लग गया ना, यही सबसे बड़ा एम है। मिठाई खाने का वैसे भी कोई एम नहीं है, वैसे ही बहुत गोल हूँ और हो जाऊंगी, है ना, तो मीठा तो वैसे भी मुझे नहीं दिया जाना चाहिए। तो अच्छी बात है कोई मेरे लिए मिठाई नहीं लाता है, बस यूं बता दे कि मैं लग गया। ठीक है बच्चों, आ जाओ, तुम भी लगोगे, फिर मुझे बताने आओगे एक साल बाद, छह महीने बाद, डेढ़ साल बाद, जब तुम पक्के हो जाओगे, अब मैंने बड़ी तनख्वाह खा ली, अब मैं बताए आता हूँ, तो <laughs> वो क्या हो जाएगा भाई, फ्यूचर हो जाएगा। अभी हो प्रेजेंट में। और कल जो मैं तुम्हारी क्लास में वर्ब की एक्सरसाइज करा के गई थी ना, वो क्या था, पास्ट। तो समय तीन तरह का है, आज, बीता हुआ और आने वाला। बीता हुआ कल कोई सुधार नहीं सकता, आने वाला कल कोई तुम्हारा बिगाड़ नहीं सकता, जब तक तुम नहीं चाहोगे। तो कोशिश करो ना बिगड़े। अब ये जो हमारा प्रेजेंट है ना, इसमें काम करने के तरीके चार, जो पास्ट है उसमें काम करने के तरीके चार, और जो फ्यूचर है उसमें भी काम करने के तरीके चार। कौन से चार भाई? सबसे पहला तो काम क्या है यही बताया जाता है। मैं क्या हूं, मैं कौन हूं, मैं क्या हूं या मैं कौन हूं, ये जिस भी टेंस में आप बताओगे वो कौन से में चलता है, प्रेजेंट में, चाहे आज, चाहे कल, चाहे आने वाला कल। मतलब मैं टीचर हूं, ये पहला एक्शन है। मैं पढ़ा रही हूं, दूसरे में चला गया। अब कोई काम शुरू हुआ है ना तो खत्म भी होगा, कोई काम शुरू हुआ है तो खत्म भी होगा। मेरी क्लास शुरू हुई है, खत्म भी होगी। आपकी तैयारी शुरू हुई है, खत्म भी होगी। आपकी सांसें शुरू हुई हैं, खत्म भी होंगी। आपका जीवन शुरू हुआ है, खत्म भी होगा। बुरे दिन शुरू हुए हैं, खत्म भी होंगे। अच्छे दिन शुरू हुए हैं, खत्म भी, सब कुछ होना है भाई, एक दिन खत्म। तो जो काम चल रहा है कॉन्टिन्यूअस, देखो पहले वाले को इंडेफिनेट या सिंपल, पहले वाले को इंडेफिनेट या सिंपल, ये काम है इंडेफिनेट या सिंपल। अब वो काम हो रहा है, अब वो काम चल रहा है, तो ये एक्शन कौन सा हो जाता है, कॉन्टिन्यूअस। अब वो काम चल रहा है तो कौन सा एक्शन हो गया, कॉन्टिन्यूअस। अब जो काम चल रहा है ना, कभी ना कभी पूरा होगा, और जैसे ही पूरा होगा एक्शन मान लिया जाएगा परफेक्ट। जैसे ही काम पूरा होगा एक्शन मान लिया जाएगा परफेक्ट। आर साइलेंट होता है, चलो परफेक्ट बोल लेते हैं हम, एक्शन क्या हो जाएगा भाई, परफेक्ट। अब चौथे टेंस किस लिए बनाए फिर? पहले में हमने काम बताया, दूसरे में वो काम चलता दिखाया, तीसरे में हमने वो काम खत्म होता दिखा दिया। तो फिर ये चौथे एक्शन की जरूरत क्यों पड़ी, चौथे टेंस की जरूरत क्यों पड़ी? ध्यान से सुनो। चौथे टेंस का काम है उन कामों को दिखाना जो शुरू तो हो गए पर खत्म कब होंगे हमें नहीं पता। शुरू तो हो गए, खत्म कब होंगे हमें नहीं पता। मैंने थोड़ी देर पहले कहा तुम्हारी तैयारी शुरू हुई है, कभी ना कभी तो खत्म होगी। कब होगी ये बताना है तुमने। नौकरी लग जाओगे तब, कब लगोगे दिन बताओ, डेट बताओ, साल बताओ। कल वाला तो सपनों में ही लगेगा, कल लग जाएंगे। कल कैसे लग जाओगे? मजाक की बात थोड़ी है, सोच के देखो। बहुत से ऐसे काम हैं जो शुरू हो जाते हैं लेकिन हमें नहीं पता खत्म कब होंगे। आप सबकी स्कूलिंग या आप सबकी पढ़ाई कह लो, स्कूलिंग तो चलो गलत एग्जाम्पल हो जाएगा, पढ़ाई अगर मैं बोलूं तो कभी फर्स्ट क्लास से सही मायनों में शुरू हुई होगी, अब तक चल रही है, कब खत्म होगी? अब तुम्हारे पास ना हर बात का एक ही जवाब है, जब नौकरी लगेगी। और मेरा फिर सवाल पे सवाल है कि कब नौकरी लगेगी, फिर तुम लास्ट में इसी बात पे आना है, पता नहीं। तो ये वो एक्शंस हैं जो शुरू तो हो गए भाई, ये पता नहीं है खत्म कब होंगे। बहुत सारे लोगों को लगता है मेरी किस्मत बड़ी खराब है, पता नहीं कब अच्छे दिन आएंगे। बेचारे ने इस भ्रम में मोदी जी को वोट और दे डाले, क्योंकि उन्होंने कहा था अच्छे दिन। तो हमारे जो है जवान बच्चे अच्छे दिनों सोचा यही भाई साहब ले आएंगे अच्छे दिन, टपा टप टपा टप वोट दबा दिए एकदम से। अभी सोच रहे हैं कि पता नहीं डैश डैश डैश, सारा मत बुलवाओ तुम मुझसे, लाइव खड़ी हूं मैं। <laughs> चलिए समझ गए आप मेरी बात। बहुत सारे ऐसे काम जो शुरू हो जाते हैं पर खत्म होने का दिन हमें नहीं पता, उन्हें हम कहते हैं परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। Perfect continuous. तो दोबारा से बताएंगे, आज जो मैं आपको पढ़ा रही हूं कौन सा टेंस? अरे महान विभूतियों, आज तुम्हारे सामने जीवित खड़ी हूं, क्या है? कल भी जीवित खड़ी थी, आने वाले कल में देखते हैं, कुछ नहीं भरोसा है भाई, सांसों का कब रुक जाएं। प्रेजेंट में काम करने के तरीके चार, पास्ट में भी चार, फ्यूचर में भी चार। काम चल रहा है, बताओ कौन सा टेंस? कॉन्टिन्यूअस। काम खत्म हो गया, बताओ कौन सा टेंस? चलता ही जा रहा है यार, निपट नहीं रहा। मैंने पढ़ाना शुरू किया था 2010 में, पता नहीं कब बंद होगा। क्या हो गया? परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। मुझे नहीं पता है कब खत्म होगा, डेट नहीं पता, दिन नहीं पता, साल नहीं पता। हालांकि मैंने डिसाइड कर रखा है 35 में रिटायर हो जाऊंगी, 33 रनिंग है फिलहाल मेरी एज। 35 में मैंने ये सोचा है कि मैंने क्या करना है भाई, संन्यास ले लेना है, बहुत पढ़ा लिया, बहुत गला फाड़ लिया, मैं अपने आप को बूढ़ा मान लूंगी 35 साल में, फिर मैं बैठ के आराम से स्टाफ को नचाऊंगी, पैसे कमाऊंगी, पढ़ाने बिल्कुल भी नहीं आऊंगी। ये मैंने सोचा हुआ है। बाकी देखते हैं समय हमें क्या दिशा दिखाता है, किसी के कंट्रोल में भविष्य पूरा नहीं है। तो जो चीज हमें नहीं पता खत्म कब होगी उसको हम कह रहे हैं परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। और जब हमें कह रहा है जी ये काम है, मैं स्टूडेंट हूं, मैं टीचर हूं, मैं मम्मी हूं, मैं पापा हूं, ये क्या है आपके सिंपल। ठीक हो गया, बन गई यहां तक की बात। अब मैं हर टेंस की वर्ब लिखने वाली हूं, एक मिनट कमेंट्स पे नजर डाल लेती हूं, कोई कुछ पूछ तो नहीं रहा है। मैम पढ़ा दो, जोक बहुत हो गए। धन्यवाद आपकी सलाह के लिए सर, ऐसे ज्ञानी लोगों की हमें बहुत जरूरत है। गुड मॉर्निंग फ्रॉम पाकिस्तान। देखो मैं इन्हें बता रही थी कि पाकिस्तान के बच्चे बोल रहे हैं, नहीं, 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 हंसने लग गए सब। हैं निसार हंस रहे हैं ये सारे कि पाकिस्तान से कोई कैसे english सीख सकता है, इन्हें यकीन नहीं हो रहा है। और अब की बार तुम पक्का सीखोगे क्योंकि बैच बड़ा अलग तरीके का है। बारह बजे होगी वो क्लास, ये तो मैं SSC वाले से लाइव हूँ, ये गलत सोच रहे हो आप, ये वो वाला बैच नहीं है। उसमें मैं बारह बजे क्लास लूंगी, बारह बजे, और वो आज सिर्फ VATICAN app पे होगी, फेसबुक यूट्यूब पे नहीं चलेगी वो। वो सिर्फ VATICAN app पे आप देख सकते हो। ऐप डाउनलोड कर लेना, एडमिशन लिया नहीं लिया क्लास दिखेगी। ये वो वाली क्लास नहीं है, ये मैं अपने SSC के ऑफलाइन वाले नए बैच से लाइव हूं फिलहाल। चलिए, सिंपल प्रेजेंट की वर्ब, या तो एग्जामिनर लिखेगा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या एग्जामिनर लिखेगा वर्ब की फिफ्थ फॉर्म। या तो मिलेगी बेटा फर्स्ट या मिलेगी फिफ्थ। अब जिन्हें फर्स्ट और फिफ्थ नहीं पता, do first है और डज फिफ्थ है। तुम्हें तो पता होगा, तुम्हें पढ़ा चुकी हूं मैं वर्ब में, लाइव वालों को बहुतों को शायद ना पता हो। ऐसे ही गो फर्स्ट है और गोज, तो जहां पे भी आपका टेंस सिंपल प्रेजेंट होगा या तो वर्ब की पहली फॉर्म मिलेगी या पांचवी, पांचवी यानी उस पे एस या ई एस लगा होगा। इसी तरीके से अगर वो प्रेजेंट में कॉन्टिन्यूअस देगा तो ध्यान से मेरी बात सुन लेना, कॉन्टिन्यूअस का मतलब होता है फर्स्ट फॉर्म पे। अब क्योंकि ये प्रेजेंट का कॉन्टिन्यूअस है तो आपको इसके आगे दिखाई देगा इज एम और आर। यहां पे ना एक सेकंड के लिए रुक के मैं एक लाइन बोल रही हूं, सुनना मेरी बात। इस टेंस में ना आईएनजी क्यों आता है या इज एम आर क्यों आते हैं, इसके पीछे भी कारण है, हमें याद करने या रट्टा मारने की जरूरत नहीं है। पर आज टेंस का पहला दिन है, एकदम से सारे एक्सपेरिमेंट्स मैं तुम्हें करके नहीं दिखाना चाह रही, तो टेबल मैं बहुत सिंपल तरीके से बना रही हूँ, फिर बताऊं भी कि ये काम कैसे आएगी तुम्हारे सरकारी नौकरी के पेपर में, ठीक है। इनके रीजंस हैं वो अभी नहीं बता रही हूँ, वो जब हम एरर पार्ट में मूव करेंगे ना तब धीरे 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 गहराई में जाएंगे, ठीक है बच्चों। तो फिलहाल के लिए तुम्हें बस ये पता होना चाहिए प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस है तो इज एम आर के साथ आईएनजी। बोर्ड पे ध्यान से देखना, परफेक्ट शब्द का ना मतलब ही होता है थर्ड फॉर्म।
इस बात को समझो, कॉन्टिन्यूअस शब्द का मतलब ही है आईएनजी, ऐसे ही परफेक्ट शब्द का मतलब ही क्या है? थर्ड फॉर्म। और english में ना थर्ड फॉर्म, कान खोल के सुनना, हैज हैव हैड के बिना आती नहीं है। अब क्योंकि ये प्रेजेंट है इसलिए क्या मिलेगा? हैज और, क्योंकि प्रेजेंट का मतलब होता है फर्स्ट फॉर्म, पास्ट का मतलब होता है सेकंड फॉर्म, और फ्यूचर का मतलब होता है विल और शेल। तो जहां जहां पे हम फर्स्ट फॉर्म को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं हमारा एक्शन प्रेजेंट चल रहा है, जहां जहां हम सेकंड फॉर्म को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं हमारा एक्शन पास्ट चल रहा है, जहां जहां हम विल और शेल को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं हमारा एक्शन फ्यूचर में चल रहा है। तो यहाँ पे हमने बात कर ली प्रेजेंट, यहाँ पे हम कॉन्टिन्यूस हो गए, यहाँ पे हम परफेक्ट हो गए। अब चौथा एक्शन था जी, परफेक्ट भी है और कॉन्टिन्यूस भी है, यानी चल भी रहा है पर खत्म होने का दिन भी हमें नहीं पता। तो इसमें क्या होगा भाई, कॉन्टिन्यूस की वजह से तो आईएनजी पक्का मिलेगा, परफेक्ट की वजह से थर्ड फॉर्म पक्का मिलेगी, और प्रेजेंट की वजह से हैज हैव में से कुछ ना कुछ मिलेगा। आप मेरे शब्दों के साथ वर्ब देखो मैं कैसे लिख रही हूं, कुछ बच्चों को लेक्चर स्टैंड बीच में आ रहा है, ये लो मैंने क्या बोला, प्रेजेंट की वजह से मिले हैज हैव, परफेक्ट की वजह से बना बीन, और कॉन्टिन्यूस की वजह से आया आईएनजी। पर तुम किताबें उठाओगे ना बेटा तो तुम्हें लास्ट में सिंस और फोर भी मिलेगा। किताबें उठाओगे तो लास्ट में सिंस और फोर भी मिलेगा। किताबें उठाओगे तो क्या मिलेगा? सिंस और फोर। ध्यान से मेरी बात सुनना, सिंस और फोर टाइम वर्ड्स होते हैं। क्या है सिंस और फोर? टाइम वर्ड्स, और इनका काम है टाइम दिखाने का। अब अगर तुम्हें याद हो तो परफेक्ट कॉन्टिन्यूस वही एक्शन था ना जिसमें हमें काम शुरू होने का टाइम तो पता है पर खत्म होने का नहीं पता। यानी मैं सुबह से पढ़ा रही हूं, ये परफेक्ट कॉन्टिन्यूस है। तेरह साल से पढ़ा रही हूं, ये भी परफेक्ट कॉन्टिन्यूस है। तीन साल से तैयारी कर रहा हूं यार मैं, परफेक्ट कॉन्टिन्यूस है। पिछले एक घंटे से झेल रहा हूं तेरे को, परफेक्ट कॉन्टिन्यूस है। क्या हमें समझ में आ रही है बात? यानी हमें ना शुरू समय शुरुआत वाला पता होता है, मतलब काम स्टार्ट कब हुआ ये हम लोग को पता है, खत्म कब होगा ये हम लोग को नहीं पता है। तो वो शुरू वाला समय दिखाने के लिए हमें जरूरत पड़ती है सिंस और फोर की। क्या हमें बात समझ आई? शुरुआती समय दिखाने के लिए जरूरत पड़ती है सिंस और फोर की। एक बार सारे बच्चे बोल के दिखाएंगे, सिंपल प्रेजेंट में क्या लिखा है मैंने? फर्स्ट और फिफ्थ फॉर्म, उसके नीचे do does भी लिखा है नेगेटिव या इंटेरोगेटिव के लिए। फर्स्ट फॉर्म या फिफ्थ फॉर्म और do does दिखेंगे तो टेंस कौन सा? Simple present. अगर वो आईएनजी is M R के साथ दे रहा है तो टेंस कौन सा? कॉन्टिन्यूस। वो थर्ड फॉर्म हैज हैव के साथ दे रहा है तो परफेक्ट। वो हैज हैव बीन और आईएनजी सिंस फोर दे रहा है तो अब कमेंट सेक्शन में लिखना है फेसबुक और यूट्यूब वालों ने, तुमने मुझे बताना है। I have been doing this since morning, कौन सा टेंस? यूट्यूब और फेसबुक वाले कमेंट सेक्शन में बताएंगे, मैं सेंटेंस बोलती जा रही हूं। I have been doing this since morning, कौन सा? I have been teaching you since morning ही लगा लो इसमें भी। I have been teaching you, ये भी कौन सा? Perfect continuous. I am a teacher, I am teaching you, I have done it, I will have been doing it. Cheating कर ली मैंने तुमसे। विल देखते ही तुम समझ गए अब प्रेजेंट में नहीं हो आप, आप कहां चले गए? फ्यूचर में। तो पहली सफलता हमने हासिल कर ली है। तो मैं english का सेंटेंस देख के थोड़ा थोड़ा सा वर्ब देख के टेंस को बताना आ गया है। प्रैक्टिस बुक निकालो एक बार सारे, यूट्यूब और फेसबुक वालों के पास नहीं होगी तो बोर्ड पे खोलिए please. Aniket ji practice book board पे ओपन करो। ऋषि को समझा रखा है, यहाँ पे नए आ जाते हो फिर मुझे दिक्कत आती है। ऋषि को रोज बता रखा है पैनल पे लगानी है। नए बच्चे अगर मेरे सामने कोई बैठे हैं तो ये प्रैक्टिस बुक और एक रूल बुक आपको देती हूँ। प्रैक्टिस बुक ओपन करने को कह रही हूँ। किसी के पास अगर नहीं है तो अपने आजू बाजू से अरेंज करो। यूट्यूब और फेसबुक वालों के लिए बोर्ड पे ओपन कर रही हूं। विकास बिहार से लाइव हो आप, बहुत बढ़िया। पढ़ने वाले बच्चे के लिए असीमित क्षेत्र और सुविधाएं हैं आजकल। जब हम स्कूल में होते थे तो ऑनलाइन का मतलब भी नहीं होता था कोई। अब हम कहीं कहीं से किसी भी अध्यापक से कनेक्ट हो सकते हैं जिसकी भी बात समझ में आए। मैंने एक बात और भी देखी है, फेसबुक पे ज्यादा जेन्युइन बच्चे हैं। जेन्युइन यानी जिन्हें समझ में आती है बात, जो कदर करते हैं चीज की। और यूट्यूब पे क्योंकि उन्हें ऑप्शंस बहुत है ना, बीस तीस पचास सौ टीचर्स के ऑप्शन है, तो वो खाम खां की बातें ज्यादा करते हैं। ये गलत बुक है, येलो के नाम से होगी देखो। तब तक मेरे सामने वाले बच्चे पेज नंबर थर्टी एट पे आएंगे। पेज नंबर थर्टी एट पे आपने भी प्रैक्टिस बुक में थर्टी एट पे जाना है अनिकेत। पैनल पे बुक ओपन हो रही है आप सबके लिए। Here is the shortest possible sentence. बिल्कुल ठीक कह रहे हो सलीम, बिल्कुल शॉर्टेस्ट पॉसिबल सेंटेंस है ये। पर मैं आपका ज्ञान बढ़ा देती हूँ, अंग्रेजी की अध्यापिका हूं ना, तो शॉर्टेस्ट पॉसिबल सेंटेंस है ये। आपने लिखा है नमस्ते NEHA MA'AM, ये शॉर्टेस्ट पॉसिबल सेंटेंस आपको लग रहा है, पर वाक्य में अंग्रेजी का सबसे छोटा वाक्य होता है गो, क्योंकि इसमें हमें कुछ बताने समझाने की जरूरत नहीं है। गो बोलते ही समझ में आ गया क्या बोल रहे हैं, दफा हो जा, ठीक है। तो this is the shortest possible sentence. तुम सबने आना है पेज नंबर चालीस पे। अड़तीस पे टॉपिक है, पर जो मैं दिखाना चाह रही हूं वो चालीस पे है। हाँ बिल्कुल ठीक कह रहे हो आरती, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, टेक्नोलॉजी इज ग्रेट।
पेज नंबर 40 पे एक हेडिंग दिखाई दे रही होगी, identify the type of tense. Page number 40 पे एक हेडिंग, पैनल वाल, पैनल पे तो नहीं आया, ये कोई और टॉपिक है, मॉडल्स हैं ये तो। टेंस कहाँ पे है? पीडीएफ और इसमें फर्क है शायद, ये टैग है। प्रैक्टिस बुक में देख के बताना, टैग से पहले है टेंस या बाद में? टैग से पहले है, क्योंकि यहाँ पेज नंबर अलग है शायद। हाँ ये टेंस है, ये टेंस है। और जो एक्सरसाइज मैं तुम्हें दिखाना चाह रही हूँ, मैंने अभी तुम्हें सिर्फ प्रेजेंट टेंस पढ़ाया है, समझ रहे हो? सिर्फ कौन सा टेंस किया है? प्रेजेंट। और ये वो एक्सरसाइज है जो मैंने अपने सामने वाले बच्चों की बुक में ओपन करा रखी है, और ये मैंने लाइव वाले बच्चों के लिए स्क्रीन पे ओपन कर दी है। आप अगर हेडिंग देख रहे हो तो क्या लिख रखी है? Identify the type of tense. मेरे सामने वाले बच्चों को जो क्वेश्चंस मैं सर्कल करा रही हूं, यूट्यूब और फेसबुक वाले बच्चों को वो स्क्रीन पे से सॉल्व करने हैं। सामने वाले बच्चों शुरू हो जाओ। क्वेश्चन नंबर फाइव यूट्यूब वालों के लिए लिख देती हूं ताकि जब एक्सप्लेन करूं तो पता हो क्या क्या दिया था। क्वेश्चन नंबर फाइव के बाद तुम जंप करके पहुंचो, मुझे ढूंढने में टाइम लग रहा है, तुम फटाफट बताते जा रहे हो। बारह, बारह के बाद पहुंच जाओ तुम लोग <laughs> फिफ्टी एट पे, उल्टे हाथ से लिखना पड़ रहा है। फिफ्टी एट के बाद तुम निशान लगा लो फोर्टी सेवन पे। फोर्टी सेवन के अलावा फोर्टी लगा लो, फोर्टी। ये बच्चों जैसी हैंडराइटिंग देख के हंसना मत भाई, लेफ्ट हैंड से लिखने लग रही हूं। पेज टर्न करो, अगले पेज पे आओ। नहीं नहीं नहीं, एक और मिल गया। फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री, फिर मुझे करके दिखा दो सिक्सटी वन। नहीं रुको, मैं, मैं गलती में हूं, सिक्सटी टू है, सिक्सटी टू। ऑनलाइन मेरे ऐप वाले बच्चों के पास ये बुक होगी, यूट्यूब फेसबुक वालों के पास बुक नहीं होगी। ये मैं अपने ऑफलाइन और ऑनलाइन ऐप वाले बच्चों को देती हूँ। सेवेंटी फोर, सेवेंटी फाइव, सेवेंटी भी है, मान लेते हैं भाई, धमकाओ मत। सेवेंटी टू भी है, लो तो फिर इतना टाइम तो नहीं है, बस बहुत हो गया, रुक जाओ, पांच से सात मिनट है, एक्सप्लेन भी करने हैं मुझे। तुम्हें क्या करना है, english का सेंटेंस पढ़ना है, बिना हिंदी बनाए टेंस बताना है, बिना हिंदी बनाए टेंस बताना है। ज्योति बगा बिल्कुल सही, फेसबुक से आंसर आपका ठीक है। अश्वनी था या पता नहीं नाम गया बेटा ऊपर, आपका भी ठीक है। हिमाचल प्रदेश से मीनाक्षी आप क्लास लगा रहे हो, great, very good. Month name, year name sense होते हैं। हाँ मिस मोनिका, एरर में सिखाऊंगी ये बात, अभी तो मैं टेंस का बेसिक पढ़ा रही हूँ, जब एरर्स पढ़ाऊंगी तब बताऊंगी।
Group D के लिए भी है क्या मैम? टेंस तो सब पेपर में आते हैं भाई, हालांकि कंडीशनल आता है सब पेपर में, पर बेसिक के बिना कंडीशनल कैसे सीखोगे? मैम आपकी क्लास स्टार्टिंग से कैसे मिलेंगी? रवि आज ही नया बैच शुरू किया है बेटा, बारह बजे, बारह बजे Vatican app डाउनलोड कर लो, वो बैच पढ़ाने आऊंगी, बाकी डिटेल उस बैच में बता दूंगी। बारह बजे लाइव मिल जाना मुझे Vatican app पे, सिर्फ ऐप डाउनलोड करना है, आपको क्लास दिखाई देगी। Zulifar Hasan Ali Shahenshah, you are also from Pakistan, okay. Jyoti you are from Gurgaon, good, शाबाश, बहुत बढ़िया भाई। गुड मॉर्निंग अमरजीत नैना, हाँ परफेक्ट कॉन्टिन्यूस ठीक जवाब है। चलो बच्चों मेरे सामने वालों हो गए होंगे, जब तक तुम सॉल्व कर रहे थे मैंने जरा दो चार मिनट दोस्तियां कर ली ऑनलाइन वालों से। आ जाओ अब तुम मुझे क्वेश्चन नंबर बोलते जाओ, मैं स्क्रीन पे ओपन करती जाऊंगी। पहला कौन सा? पांच, ये आ गया जी क्वेश्चन नंबर पांच। क्या लिख रखा है? He has slept. Has have के साथ थर्ड फॉर्म कौन सा tense? Present perfect. Has have कह रहा है प्रेजेंट, थर्ड फॉर्म कह रही है परफेक्ट। हैज हैव कह रहा है प्रेजेंट, थर्ड फॉर्म कह रही है परफेक्ट। ये तरीका है जो मैं चाहती हूं तुम सब अपनाओ, बिना हिंदी बनाए। हैज देख के पता लगे प्रेजेंट है, स्लेप्ट देख के पता लगे परफेक्ट है, दोनों को जोड़ो टेंस बन गया प्रेजेंट परफेक्ट। अगला क्वेश्चन बताओ कौन सा है? रुक जाओ मुझे अपना पेन इधर लाने दो। कौन सा है? ट्वेल्व, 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 गलती कर दी मैंने, छोड़ो, फ्यूचर तो कराया नहीं ना अभी, पूरा थोड़ी कराया है, फिर भी तुमने कर दिया, तुम ज्यादा ज्ञानी हो गए हो। अगला बताओ, चालीस, चालीस कहाँ है? पैनल पे यही इश्यू होता है, समय ना ज्यादा लग जाता है। यही मैंने बुक से कराना हो तो अब तक तो मैं सारे आंसर बता चुकी होती। ये लाइन बहुत बार बोलती हूं मैं तुम्हें, इसलिए बुक को कंपलसरी करती हूँ। चालीस लिखा है I have eaten food, तो हैव कह रहा है प्रेजेंट, इटन कह रहा है परफेक्ट। अगला बोलो फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री में लिखा है हैव लॉस्ट, हैव कह रहा है प्रेजेंट, लॉस्ट कह रहा है परफेक्ट। मैं सिर्फ तुम्हें तरीका दिखा रही हूं कि करना कैसे है। अगला बोलो फोर्टी सेवन, ये भी अलग टाइप हो गई। चलो I have been to the circus होना चाहिए, हैव कह रहा है प्रेजेंट, बीन कह रहा है परफेक्ट। इसे कॉन्टिन्यूअस भी बनाया जा सकता है, अगर लिख दें I have been going to the circus since childhood, बचपन से जा रहा हूं मैं, तो ये कॉन्टिन्यूअस में भी कन्वर्ट हो सकता है। फिलहाल ये प्रेजेंट में परफेक्ट है। अगला बोलो बेटा फिफ्टी एट, 58 they have bought a car. Have कह रहा है प्रेजेंट, बॉट कह रहा है परफेक्ट, तो टेंस हो गया प्रेजेंट परफेक्ट। अगला बोलो बच्चों। 62 she has been knitting. Has कह रहा है प्रेजेंट, बीन कह रहा परफेक्ट, निटिंग कह रहा कॉन्टिन्यूअस, सिंस कह रहा टाइम वर्ड। शब्द बोलेंगे टेंस कौन सा है, हिंदी बनाने की जरूरत नहीं है। प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। समझ आ गया मेरा तरीका? सारे बच्चों को आ गया? फेसबुक यूट्यूब वाले भी बता देंगे समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है। टॉपिक की शुरुआत थी तो मैंने बोला लाइव कर दो भाई, थोड़ा बहुत तो समझ में आएगा। मैं वैसे तो यूट्यूब और फेसबुक पे पढ़ाने आ नहीं पाती हूँ, क्लास इतनी हो जाती है, इसलिए मैं किसी ना किसी बैच से अपनी कोई कोई क्लास लाइव करा देती हूँ ऑफलाइन से। अगला बताना बेटा। 70 हैज बीन रेनिंग। मेरी तरीके से बोलो, हैज प्रेजेंट कह रहा है, बीन परफेक्ट कह रहा है, रेनिंग कॉन्टिन्यूअस कह रहा है, तीनों को जोड़ा तो टेंस बन गया प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। बन रही है ना बच्चों बात? इस तरीके से टेंस कर पाओगे? हिंदी बनानी छूट जाएगी। जब english के तरीके से पहचानने आ गए ना तो हिंदी करने की आदत अपने आप छूट जाएगी। आगे बोलो कौन सा? 72 हैव क्या कह रहा है? प्रेजेंट, बीन कह रहा है परफेक्ट, वर्किंग कह रहा है, तो प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। अगला बोलो। 74 हैज कह रहा है प्रेजेंट, बीन कह रहा है परफेक्ट, टेकिंग कह रहा है, फिर से प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस हो जाएगा। पीछे कुछ लड़के बातें करते जा रहे हैं, रुक जाओ भाई। हैव प्रेजेंट, प्लेड परफेक्ट, क्योंकि थर्ड फॉर्म का मतलब परफेक्ट और हैज का मतलब प्रेजेंट, दोनों को जोड़ा तो क्या बन गया? प्रेजेंट हो जाएगा बेटा। श्योर हैं? मैं टेंस को बहुत स्लो कराऊंगी, बेसिक को, बेसिक बहुत स्लो कराऊंगी ताकि कोई कितना भी जीरो बच्चा है वो कनेक्ट हो जाए। बेसिक सुधर गया ना तुम्हारा, एरर तो मैं फटाफट करा दूंगी फिर। तो बेसिक बहुत धीरे करा रही हूँ। जिन बच्चों को अभी भी कॉन्फिडेंस ना आया हो, मेरी सलाह है किताब में 100 क्वेश्चन है, देख लो, उन 100 में से ढूंढ लो सारे प्रेजेंट के, तुम्हें अपने आप पता लग जाएगा टेंस पहचानना आया या नहीं आया। कुछ 5-7 क्वेश्चन मैंने झलक के तौर पे करा दिए कि करना क्या है। बाकी अगर किसी को पूरा कॉन्फिडेंस नहीं आया है तो बुक तुम्हारे पास है, उसमें 100 क्वेश्चंस हैं, हर क्वेश्चन को पढ़ो और उसके नीचे ढूंढो कौन सा प्रेजेंट है और कौन सा नहीं है। कल हम इसके आगे करेंगे पास्ट और फ्यूचर। फेसबुक और यूट्यूब पे कोई एश्योरेंस नहीं है कि कल लाइव आऊंगी या नहीं आऊंगी। आज शुरुआत थी इसलिए मैं लाइव आ गई, और मेरी जर्नली आदत ही है बहुत ज्यादा एक्सप्लेन करने की, ये मैं आपको अपने बारे में बताना भी चाहती हूँ। मेरी एक्सप्लेनेशन बहुत ज्यादा है, बहुत जरूरत से बहुत ज्यादा एक्सप्लेन कर देती हूँ।
ये मुझे अच्छे से पता है, इसीलिए कई बार बच्चे कहते हैं मैम बातें कर रहे हो। पहली बात तो मैं बातें कर ही नहीं रही होती, मैं उन एग्जाम्पल्स की मदद से भी लास्ट में कुछ ना कुछ सिखा ही रही होती हूँ। तो जो मुझे बहुत कम सुनते हैं उन्हें ये बात समझ में नहीं आती, जो मुझे ज्यादातर सुन रहे हैं वो मुझे जानते हैं, उन्हें पता है कि तरीका है ये, और ये तरीका मेरा क्यों बना है। मैंने एक बार अपने पापा से पूछा था, now he is not on this earth, मेरे फादर भी टीचर थे। मैंने उनसे पूछा कि एक बढ़िया टीचर क्या होता है, किसको बोलोगे आपकी बढ़िया टीचर है? He said जो दो मिनट की बात पे दो घंटे बिता सकता हो वो बढ़िया टीचर है। अब मेरी नींव में ही ये बात डाली गई है तो फिर मेरी एक्सप्लेनेशन की आदत तो ज़्यादा होनी ही थी। अब उन्होंने ऐसा क्यों कहा कि जो दो मिनट की बात पे दो घंटे बिता सकता हो? जो दो मिनट की बात पे ना दो घंटे बिता ही वो सकता है जिसके कॉन्सेप्ट्स उतने ज़्यादा क्लियर हैं। जिसके कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है ना, वो टीचर फटाफट बताएगा और भागता चला जाएगा कि कहीं बच्चे कुछ पूछ लेंगे फंस जाऊंगा। कॉन्सेप्ट पे टिक के एक्सप्लेन ही वो करता है जिसको पता है कि कॉन्सेप्ट समझाया नहीं ना तो एरर समझ में नहीं आएंगे। तो ये मैं तुम्हें भी बता तुम्हें भी बता रही हूँ, तुम भी नए बच्चे हो। एक्सप्लेनेशन मैं बहुत ज़्यादा देती हूँ, स्पेशली बेसिक पार्ट की, क्योंकि एक बच्चे का बेसिक जब तक नहीं सुधरा ना उसको english सिखाना संभव नहीं है। तो मेरे एग्जाम्पल्स हमेशा ही बहुत ज़्यादा होंगे, बहुत ज़्यादा एग्जाम्पल्स, कहानियाँ इधर उधर की बात लेके आऊँगी और लास्ट में कहाँ पहुँचा दूंगी, कॉन्सेप्ट पे। वो कैब में भी मैं यही करती हूँ भाई, कहानियाँ बनाती हूँ, तुम्हारे जीवन के एग्जाम्पल, मेरे जीवन के एग्जाम्पल, उनकी मदद से वो कैब तक मैं तुम्हें पहुंचाऊंगी, क्योंकि हिंदी तो गूगल भी बता सकता है, सिंपल सी बात है। जिसको फटाफट चाहिए गूगल पे टाइप करो हिंदी, रट्टा लगा लो भाई, मैं तो एक्सप्लेन करूंगी। ठीक है बच्चों, जो यूट्यूब पे एक आधा बच्चा जो है वो डाले चला जा रहा है उसको बता रही हूँ मैं ये बात। We have played, हाँ we are playing होना चाहिए, आपका डाउट बिल्कुल सही है सलीम, पर सेंटेंस पहले से टाइप था तो जो नॉर्मल तरीके से वर्ब पहचाननी थी ना वो मैंने इन बच्चों को बता दिया। एरर्स इन्हीं सेंटेंसेस में मैं बाद में सिखाऊंगी, अभी मैं सिर्फ इन्हें वर्ब की मदद से टेंस पहचानना सिखा रही हूँ। एरर जो होंगे ना वाक्य में वो हम अगली क्लासेस में बात करेंगे। आज मैंने एरर्स की बात नहीं की इसलिए ये वाला सेंटेंस इग्नोर कर दिया। सलीम अहमद अनिम, बड़ी मुश्किल से नाम पड़ा है, माफ करना भाई। आ, खाना खाने का टाइम भी नहीं मिलता। आ, दीपक नहीं, तीस मिनट निकाल लेती हूँ दिन में, नहीं भी खाऊं तो चलेगा, पहले ही बहुत मोटी हूँ मैं, तो नहीं भी खाऊंगी तो चलेगा। वैसे चार पाँच दिन में नहीं खाऊंगी तो मरूंगी नहीं, बाकी तीस मिनट में निकाल लेती हूँ खाना खाने की, ऐसी बात नहीं है। क्लासेस ज़्यादा हैं क्योंकि VATICAN पे अंग्रेजी का सब्जेक्ट अकेले मैं संभाल रही हूँ, बाकी हर सब्जेक्ट के तीन तीन चार चार टीचर्स हैं। आपके मैथ के भी तीन टीचर्स हैं, जीके के तो पाँच छः टीचर्स हैं, रीजनिंग के भी दो टीचर्स हैं, अंग्रेजी का एकमात्र प्राणी मैं ही हूँ, तो इस वजह से मेरी क्लासेस बहुत ज़्यादा हो जाती हैं। ऐप पे भी, फेसबुक पे भी, यूट्यूब पे भी, जहाँ पे भी अंग्रेजी जानी है मेरी जानी है, तो उस रीज़न से मैं लाइव नहीं आ पाती हूँ पढ़ाने के लिए। Love you from building number six. <laughs> ठीक है, ऑफलाइन वाला कोई बच्चा होगा बिल्डिंग नंबर छः से लाइव आके मैसेज डाल रहा है। चलो सारों को समझ आ गया होगा मेरे ख्याल से। मेरे बाद किसकी क्लास है भाई? किसकी? राहुल सर की। आज तो उनका बैच था, नौ से बारह का टाइम था भाई उसका। पक्का राहुल सर की है? सवा ग्यारह से बारह। चलो ठीक है, फिर मिलते हैं। बाय फेसबुक और यूट्यूब वाले बच्चों, मेरी अब दूसरे SSC में क्लास है, इस खबरें को छोड़ने का समय हो गया। जी Neetu Angel, thank you so much. सभी का धन्यवाद।